हिमाचल प्रदेश संयुक्त किसान मंच ने आरोप लगाया है कि किसानों और बागवानों की समस्याओं को लेकर सरकार द्वारा लिए जा रहे निर्णय जमीन पर नहीं उतर पा रहे हैं। मंच के संयोजक हरीश चौहान ने आज शिमला में एक पत्रकार वार्ता में कहा कि मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर को 28 जुलाई को सौंपे गए 20 सूत्रीय मांग पत्र में में से 15 मांगे अभी भी लंबित है। इनमें कार्टन और कीटनाशकों पर सब्सिडी भी शामिल है। उन्होंने कहा कि किसानों और बागवानों की समस्याओं का हल न होने के विरोध में मंच 5 अगस्त को शिमला में किसान आक्रोश रैली का आयोजन कर सचिवालय का घेराव करेगा। हरीश चौहान ने कहा कि यदि फिर भी सरकार नहीं जागी तो आंदोलन को और तेज किया जाएगा।
हमारा तो बीस सूत्री है, पंद्रह जो हमारी मांगे हैं वो तो लंबित है, उस पर तो किसी ने चर्चा ही नहीं की। सबसे बड़े मुद्दे तो वो है जो कश्मीर के तर्ज वाला है और एमआईएस में जो है एक रुपया मात्र नहीं बढ़ना। हम मांग रहे थे कि चौदह रुपये पचास पैसे के करीब इन्होंने कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बनाई है, जबकि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है वो तीस सैंतीस रुपये के आसपास बनती है हमारे हिसाब से। तो हम तो फिर भी कह रहे हैं कि साढ़े चौदह तो दे दीजिए आप एमएसपी में, जो एम आई एम I S में देते हैं, और बाकी जो कश्मीर के तर्ज वाली बात है उसको आप केंद्र सरकार से जो है पूरे जोर से उठाए, ताकि हम बागवानों को भी जो है उसमें ये लगे कि हमारे लिए सरकार काम कर रही है। इंपोर्ट ड्यूटी वाली कहीं बात नहीं की, उसमें सरकार बात नहीं करती, जिसका अभी जो है विंटर में जब हम स्टोर करेंगे उसके बाद हमको नुकसान सहना पड़ रहा है। प्रमुख मांगे जो है हमारी कि कोई सुनी नहीं गई है अभी तक, बात ही नहीं उस पर, उस पर कोई कार्य नहीं किया गया, और जो एमआईएस की पेमेंट्स मिलनी है वो अभी तक पेमेंट्स मिली नहीं है।